नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो मुझे संस्कार धाकड़ 9787 की तरफ से मुझे कमेंट आया है तीन दिन पहले। स्क्रीन में आपको बखूबी दिख रहा होगा कमेंट क्या है, तो मैं रीड कर देता हूँ। भैया मैंने मेरी स्कूटी की फर्स्ट साढ़े चार सौ किलोमीटर यानी कि फोर फिफ्टी किलोमीटर पर सर्विस कराई थी और उनने कहा था कि सिक्स मंथ्स बाद फिर से सर्विस करवा लेना, लेकिन उसमें सर्विस का टूल शो हो रहा है और अभी बस सेवन फिफ्टी किलोमीटर चली है, तो अब क्या करूं? यानी कि उन्होंने अपनी पहली सर्विस गाड़ी की साढ़े चार सौ किलोमीटर पर करवाई थी, लेकिन अब जो सर्विस सेंटर वाले हैं वो उन्होंने कहा था कि छः महीने बाद फिर सर्विस करवा लेना। जैसे मैं अक्सर अपनी वीडियो में कहता हूँ कि आपको अपनी गाड़ी का इंजन ऑयल छः महीने में चेंज करवा लेना है, तो उन्होंने भी सेम यही चीज़ कही कि आपको अपनी गाड़ी की सर्विस करवा लेनी है। लेकिन उन्होंने कहा कि अब साढ़े सात सौ किलोमीटर उनकी गाड़ी चल चुकी है और उनको टूल सर्विस का टूल शो हो रहा है, तो अब क्या करें? तो इसका सबसे सटीक आंसर है, पहले बेसिक एक्सप्लेनेशन को समझ लेते हैं कि आखिर वो टूल क्यों आता है, किस लिए आता है, और अगर हम गाड़ी को अभी अभी सर्विस करवाएं और अभी अभी टूल शो हो रहा है तो क्या हमें दोबारा सर्विस करवाना पड़ेगा। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं आपसे कहूं कि आपने अपनी गाड़ी की सर्विसिंग अगर 749 किलोमीटर में भी करवाई है और साढ़े और आपको साढ़े सात सौ किलोमीटर पे Service Due Indicator आ रहा है, उसको हम लोग कहते हैं Service Due Indicator या फिर Service Due Reminder। तो एक्चुअली वो इलेक्ट्रॉनिकली सेट है, उस नंबर पे, उस रीडिंग पे वो डेटा सेट है ऑलरेडी ईसीयू पे कि आपको मैसेज भेजना है, आपको सर्विस का रिमाइंडर भेजना है एंड आपको अपनी गाड़ी की सर्विस करवानी है। लेकिन अब ये नहीं कि अगर आपने अपनी गाड़ी की सर्विसिंग 749 किलोमीटर से भी करवाई और साढ़े सात सौ में आपको Service Due Indicator आ रहा है तो आपको फिर सर्विस करवानी है। जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो अब मैंने आपके सारे डाउट क्लियर कर दिए, लेकिन अब Service Due Indicator आपको बखूबी आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा कि Service Due Indicator मैं किस सिंबल की, किस टूल की, किस पेन की मैं बात कर रहा हूं। तो अब बात करते हैं कि उसे रिमूव कैसे किया जा सकता है, because Service Due Indicator तो आ तो गया है, तो उसे रिमूव कैसे करना है। देखिए, बहुत ही ईजी स्टेप है रिमूव करने का। आपको फर्स्टली क्या करना है, आपका जो इग्निशन है उसे टर्न ऑफ ही रखना है। पहला स्टेप क्या है, आपका जो इग्निशन है, आपकी जो चाबी है, उसको टर्न ऑफ रखना है। पहला स्टेप कंप्लीट। अब सेकंड स्टेप में क्या करना है आपको, जो आपके मीटर में मोड बटन प्रोवाइडेड है, जो मोड बटन जिसको हम लोग कहते हैं रीसेट बटन, तो उस बटन को आपको प्रेस कर देना है। अब प्रेस करके रखना है आपको और अपनी गाड़ी का जो इग्निशन है उसे टर्न ऑन करना है। अब आपने जब इग्निशन टर्न ऑन किया तो कब तक टर्न ऑन रखना है, वो तब तक जब आपका पूरा जो टाइमिंग है वो पूरी कंप्लीट ना हो जाए। अब टाइमिंग का मतलब क्या है कि जो आपका ओडोमीटर का जो कांटा है, जो स्पीडोमीटर का जो आपका कांटा है वो पूरा 110 तक यानी कि 110 तक जाता है और फिर बाद में जीरो तक आता है। तो वो जब तक वो प्रोसेस कंप्लीट हो रही तब तक आपको वेट करना है। तो जब वो प्रोसेस कंप्लीट हो जाए उसके बाद आपको अपने मोड बटन को रिलीज कर देना है, यानी कि आपका जो रीसेट बटन है उससे आपको अपनी फिंगर हटा लेनी है।
ऐसा करते ही आपका जो Service Due Indicator है आपके डिजिटल मीटर से प्रॉपरली हट जाएगा। तो अब सवाल लास्ट में ये आता है कि अगर Service Due Indicator आ गया तो गाड़ी की सर्विसिंग दोबारा करवानी, तो जी नहीं, आपको अपनी गाड़ी की सर्विसिंग दोबारा नहीं करवानी है। वो जस्ट इलेक्ट्रॉनिकली वो फिगर सेट है कि आपको 750 किलोमीटर पे फर्स्ट सर्विस का रिमाइंडर आपको देना है। होप्स आपको वीडियो क्लियर होगी। Thank you so much for watching, love you all guys, bye, take care.